Hello, welcome back. So this is your friend mj navigator. So दोस्तों, फ़िलहाल मैं अभी क्वारंटाइन हूँ, होटल में ज्वाइनिंग के लिए रेडी हूँ। क्वारंटाइन करके मुझे चौदह पंद्रह दिन हो गया है एक्चुअली, पर जहाज़ डेस्टिनेशन पर पहुँचा नहीं है जो सिंगापुर से ज्वाइनिंग है। तो सिंगापुर में दो तीन दिन के बाद पहुँच जाएगा जहाज़, तो मेरी ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो इसका रिक्वायरमेंट है सिंगापुर का एक्चुअली, ये कोविड के टाइम पे शायद से, तो कि चौदह दिन क्वारंटाइन करके आओ। तो चौदह दिन तो हो गया ऑलरेडी, इधर सो के थक गया, पक गया हूँ इधर खाना खा के पूरा इधर का। अभी जाना है फ़िलहाल जहाज़ पे। तो मैं सोचा था कि एक वीडियो बना लूँ जो मेरी luggage packing की। तो मैं ये ऑलरेडी luggage packing था, मैं आप लोग के लिए वापस निकाला है सब, और मैं वन बाय वन आपको दिखाऊंगा कि क्या-क्या लेके जाना है जहाज़ पे। तो आपको आइडिया आएगा, जो नए फ्रेशर्स है तो उसको आइडिया आएगा कि क्या लेके जाना है, क्या नहीं लेके जाना है, जो जहाज़ पे क्या मिलता है तो वो नहीं लेके जाने का। तो और luggage allowance भी मैं बता देता हूँ क्या क्या रहना चाहिए वो सब। तो बने रहिए वीडियो पे, सब्सक्राइब कीजिए जो नए हैं, एंड चलो शुरू करते हैं। ओके वेल, सो मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ अभी? अच्छा, मैं ये चीज़ बता देता हूँ, अभी जो जहाज़ पे लेके नहीं जाना है, ठीक है, तो वो है डिटर्जेंट। और डिटर्जेंट मतलब ये कपड़ा धोने का जो सर्फ एक्सेल, वो सब कुछ लेके नहीं जाना है, ठीक है। और सोप जो साबुन है वो भी लेके मत जाओ नहाने के लिए, साबुन वाबुन सब आपको जहाज़ पे मिल जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा आपको बेडशीट मिल जाएगा, टॉवेल मिल जाएगा और ब्लैंकेट भी मिल जाएगा उधर, ठीक है। तो वो सब चीज़ लेके नहीं जाना है। अभी क्या लेके जाना है वो मैं बताता हूँ, ठीक है। तो कपड़ा है, कपड़ा आप पहले ले लो, कपड़ा ज़्यादा मत लो क्योंकि अभी कोविड भी चल रहा है और आपको शोले मिलेगा भी नहीं, तो बाहर जाने का कुछ चांस ही नहीं है। तो जो जैसे घर पे कपड़ा पहनते हैं ट्रैक सूट वगैरह, वो सब घर पे पहनने का चीज़ वो सब लेके जाओ ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि वही आपको यूज़ करना है उधर जहाज़ पे। तो वो ले लिया, कपड़ा ले लिया, ठीक है। उसके बाद अभी मैं सर से चालू करता हूँ। जैसे कि आपको शैम्पू लेना है, एक शैम्पू ले लो, शैम्पू वहाँ पे नहीं मिलेगा जहाज़ पे, ठीक है, आपको नहीं मिलेगा, शैम्पू ले लो। उसके बाद यह लोशन है, लोशन मैंने छोटा सा ही लिया, ये दो तीन महीना चल जाएगा तो बस है। तो वो ठंडी में जाएगा कभी जहाज़, चाइना साइड है, यूरोप साइड है, तो वो तभी काम आएगा आपको लोशन, ठीक है। बाद में नीचे आता हूँ तो फिर ये टूथपेस्ट है। टूथपेस्ट आप क्या करो, ये पूरा खोल दो और डब्बा फेंक दो, ठीक है। और दूसरा भी ऐसा है टूथपेस्ट, मैंने खोल दिया, डब्बा फेंक दिया, ठीक है। तो वो टूथपेस्ट है आप कहाँ पे रख सकते हो, अब सेफ्टी शूज़ है, आपने कंपनी को दिया रहेगा, कंपनी ने दिया रहेगा आपको, तो वो सब आप इसमें डाल दो कि क्या हुआ, क्या होगा कि वो पिचकेगा नहीं, मतलब दबेगा नहीं इसमें, तो वो जूता फिर आप डाल सकते हो ऐसे ही इसमें, ठीक है। और दूसरा भी है तो उसमें भी डाल दो, ठीक है। तो आपका ये अभी दबेगा नहीं टूथपेस्ट और सामान आपका ख़राब नहीं होगा, ठीक है। तो जूता डाल दिया, सेफ्टी शूज़ आपको कंपनी देगा, ठीक है। यहाँ पे जो है कोई कोई कंपनी जहाज़ पे पूरा प्रोवाइड करती है बॉयलर सूट वगैरह ये सब, तो ये अपना कंपनी में ऐसा है कि यहाँ पे प्रोवाइड करता है, बाद में आप जहाज़ पे लेके जाओ। फिर और क्या चीज़ कंपनी प्रोवाइड करता है, तो बॉयलर सूट है, बॉयलर सूट चार देती है कंपनी, कोई कोई में छः देती है कंपनी, तो वो बॉयलर सूट भी आप डाल दो, ठीक है। बॉयलर सूट भी रख दिया अपना, चार है, तो मैं दो दो luggage में बनाया है, ठीक है। दो luggage आप लेके जा सकते हो जहाज़ पे। और हाँ, 40 kg allowance है, ठीक है। अपना SEAFARER को कंपनी 40 kg allowance ticket में देता है एयरफेयर में, ठीक है। तो 40 kg आप लेके जा सकते हो। और वो कंपनी ने एक ये भी दिया है ठंडी के लिए, जो विंटर ये जैकेट बोलते, तो वो भी दिया है, तो वो भी मैं रख देता हूँ, ठीक है। और कंपनी क्या देती है दूसरा, यहाँ पे जो ये है ठंडी के लिए मंकी कैप है और ग्लव्स है और सॉक्स देती है, ठीक है, वो भी मैं रख देता हूँ। और दूसरा ये इनर वेयर है ठंडी के लिए, जो आता है ना एडवर्टाइज अपना लक्स कोट्स वूल का ये ऐसा कुछ, तो वो कंपनी प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो वो भी लेके जाओ, वो तो लेके ही जाना है भाई, नहीं तो ठंडी में मर जाएंगे, ठीक है। उसके बाद सॉक्स है, सॉक्स कंपनी एक दो पेयर देती है, बाकी अपनी तरफ से ख़रीदना पड़ता है। तो सॉक्स मैं बोलता हूँ कि ले लो आप छः सात पेयर ले लो, क्योंकि उधर फट जाता है ज़्यादातर, ठीक है। सॉक्स फट जाएगा आपका। सॉक्स मैं बोलता हूँ छः सात या आठ पेयर आपकी मर्जी ले लो, वो भी ले लिया, ठीक है, छः सात पेयर। उसके बाद मैं बोलता हूँ अंडरवेयर, अंडरवेयर पे जाएगा तो अंडरवेयर भी ले लो, मैं लिया है पाँच छः, तो आप भी ले लो छः सात, ऐसा जो आपको मन करता है उतना ले लो, क्योंकि अंडरवेयर भी फट जाएगा, फिर वहाँ पे लेने जाओगे तो मिलेगा नहीं, या तो फिर बाहर लेने जाओगे तो महंगा मिलेगा। इससे अच्छा इधर सौ डेढ़ सौ में जो भी है वो ले लो, माचो या कोई भी ले लो, ठीक है, आप ले सकते हो। उसके बाद ये ले लो, ठीक है, ये उसको इसको क्या बोलते हैं पता नहीं मुझे, भूल गया मैं। ये पूरा ऐसा पहनने का रहता है, तो वो जैसे ये है तो आपको काम आएगा, ऐसे चिपिंग करने के टाइम या कुछ भी काम आएगा, कार्गो वर्क में बल्क कैरियर है तो, तो वो सब काम आता है। ये इसमें भी काम आता है, ऐसे भी पहन सकता है कैसे भी, तो वो ले लो। वो मैं ऐसे दो लिया है, आप ले सकते हो जितना लेना है उतना, ठीक है। तो मैंने वो दो लिया है, तो दो भी रख देता हूँ। और हैंकर चिप्स तो ऐसे ही मैं लिया है, ज़रूरी नहीं है, लेना है तो ले लो, मैं तो दो ऐसे ले लिया है। बाद में आपका ईयरबड, वो भी ले लो, काम आएगा कभी भी कुछ भी, ठीक है। तो ईयरबड भी ले लो।
ईयरबड के बाद मैं आता हूँ अपना हेयर ऑयल। हेयर ऑयल है वो ले लो, एक ये छोटा बड़ा, एक दूसरा यूज़ में है, मैं अभी इधर होटल में रुका हूँ तो यूज़ में बड़ा वाला, तो वो भी हेयर ऑयल ले लो, वहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है। हेयर ऑयल, हेयर ऑयल के बाद ये बोलता हूँ ट्रिमर ले लो, जो आपको बियर्ड्स शेव करना है, या तो शेविंग किट ले लो, मैं तो शेव नहीं करता, ट्रिम ही करता हूँ, तो फिर ट्रिमर ले लो, ठीक है, या तो फिर <clears throat> शेविंग किट। उसके बाद एक ये है अपना क्या बोलते हैं इसको, डस्टिंग पाउडर, ठीक है। डस्टिंग पाउडर वो कभी काम आता है तो वो पसीना नहीं हो, थोड़ा रैशेस कम होगा आपको, तो वो आप काम के टाइम डाल के ऐसे ही काम आता है, ठीक है। उसके बाद है टूथब्रश, टूथब्रश भी ले लो आप, ये तो मैं लिया है और भी है इसमें, तो चार पांच ले लो आप भी, ठीक है। दो दो महीने के बाद आप चेंज कर सकते हो इसको, तो टूथब्रश भी ले लो, वो भी काम आएगा, ठीक है। टूथब्रश नहीं मिलेगा उधर जहाज़ पे, पता नहीं कोई कोई बॉन्ड स्टोर में रहता है जो ख़रीदना पड़ता है, फ्री का नहीं मिलेगा, ठीक है। तो वो ले लिया। उसके बाद है एक सैंडल का पेयर, ठीक है, एक सैंडल ले लो, क्योंकि जहाज़ पे जो काम के टाइम पे तो आप सेफ्टी शूज़ पहनता रहेगा, और फिर एकोमोडेशन में सैंडल अच्छा है, सैंडल, ठीक है, सैंडल लिया तो अच्छा है। चप्पल में क्या है, कभी भी स्लिप होता है तो उसमें गिरने का चांसेस है कभी भी, और कहाँ भी गिरा उधर जहाज़ पे तो बहुत लगेगा, ठीक है। सैंडल क्या है, अपना सेफ्टी है, वो निकलेगा नहीं सेफ्ट सैंडल भी पैर से, तो स्लिप होने का चांस भी कम है, तो वो बहुत अच्छा है, सैंडल अच्छा है, ठीक है, तो वो है। और फिर ये तो हाजमोला मैंने लिया है, ऐसा ले सकते हो, आपका कुछ भी खाने का जो मन है वो आप ले सकते हो, आ, ले सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैंने ये लिया है लेज वेज, अभी जहाज़ पे तो मिलेगा लेज, ये अपना जो फ्लेवर है इधर का इंडिया में जो खाते हैं वो मिलेगा नहीं मिलेगा पता नहीं, तो ये है। फिर ये चना लिया है मैंने, खाने का चीज़ भी आप ले सकते हो, ठीक है। हाँ, तो इतना भी मत भर दो कि चालीस किलो उसका ही हो जाए खाने का। <laughs> तो मैं चखना बोलते हैं, जैसे कि चखना बोल सकते हो आप लोग, या तो फिर आपको मन करता है कि हाँ उधर फिर नौ महीना रहना है अपने को जहाज़ पे, तो दो तीन महीने के बाद ये निकालेगा तो आपको थोड़ा घर की याद भी आएगी, हाँ थोड़ा चलो मिल रहा है खाना ऐसा, ठीक है। तो वो सब मैंने लिया है खाने का चीज़, तो वो मैं डाल देता हूँ बैग में। जैसे मूंग दाल है, पैकेट ले लिया है, ठीक है, तो वो रख दो बैग में। इसके बाद यहाँ पे बचा क्या है अभी, ठीक है, ये टॉवेल तो मिलेगा, पर मैं ये क्या है ना एक एक्स्ट्रा लेके जाता हूँ, क्योंकि जाते ही मिला नहीं मिला तो एक दो दिन तो काम आएगा कुछ भी, नहीं तो फिर उसका दूसरे का टॉवेल कौन यूज़ करेगा, तो ठीक है। तो वैसे तो मिल जाता है, पर अभी टेक ओवर के लिए जा रहा हूँ तो फिलिपीन होगा उधर, तो क्या है ना कि उसका टॉवेल कौन यूज़ करेगा, एक दो दिन में तो डायरेक्ट नहीं देगा, तो बाद में मिलेगा, तो तब तक ये तो यूज़ कर सकता है, वो है। और फिर एक अलार्म क्लॉक ले लो, ठीक है। अलार्म क्लॉक आपको काम आएगा <laughs> उठने के लिए, ठीक है। अलार्म क्लॉक तो मैं ऐसे ही लेता हूँ, टेबल पे ऐसा घड़ी रखने के लिए, टाइम देखने के लिए वो है, ठीक है। अलार्म आप मोबाइल में भी रख सकते हो और उठ सकते हो, वो कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और बाद में ये माउथ वॉश लिया है मैंने, तो वो तो ऐसे ही लेना है, ज़रूरी नहीं है, पर मैं अपने लिए लिया है, ठीक है। बाद में एक मुखवास भी लिया है, खाने के बाद मन करता है कभी कभी तो मुखवास ले लिया है ऐसे छोटा सा, ठीक है। और बाद में हैंड वॉश आपको नहीं मिलेगा जहाज़ पे, कोई कोई कंपनी देती है हैंड वॉश, बाकी नहीं मिलता है। तो ये मैं ऐसा सस्ता वाला पंद्रह रुपये वाला मैजिक वॉश वो लिया है। जो हैंड वॉश है उधर नॉर्मल जो कॉमन स्पेस में रखा रहेगा, पर अपना केबिन में रखना अलाउड नहीं है, मतलब अलाउड है पर कंपनी प्रोवाइड नहीं करता है वो हैंड वॉश। तो मैंने ये ले लिया है, तो अभी ख्याल डब्बा मिल जाएगा उधर, तो फिर मैं बना सकता हूँ हैंड वॉश अपना, ठीक है, खुद से। और बाद में ये मैं एक एक्स्ट्रा लिया है, ठीक है, अपना जो two in one U S B cable है, ठीक है। तो ये मोबाइल के लिए, तो मोबाइल चार्जर तो लिया ही है अब मेरा, तो ये मैं एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए ले रहा हूँ, क्योंकि कभी उधर ख़राब हो गया तो फिर कहाँ किसी का मांगने जाने से अच्छा अपना है तो ठीक है। और फिर बाहर लेने गया तो उधर डॉलर में लेना पड़ेगा आपको, तो महंगा गिरेगा आपको। तो ये इधर अपना ढाई सौ तीन सौ जो है वो मिल गया सस्ते में, तो वो ले लो आप, ठीक है। बाद में ये सब हो गया। ये तो चार्जर है ट्रिमर का, ट्रिमर का चार्जर रख देता हूँ। और हाँ, अभी मैं बता देता हूँ एंटरटेनमेंट के लिए जो आप जहाज़ पे क्या लेके जाना है। जहाज़ पे टीवी वगैरह तो रहेगा, डीवीडी प्लेयर ये तो कुछ भी सब कुछ रहता है, पर अपना खुद का कैबिन में एंटरटेनमेंट करना है कुछ भी, तो आप अपने तरफ से जो बूम बॉक्स या कुछ भी बोलते हो आप स्पीकर ले लो। स्पीकर मैं ये लेके जाता हूँ, लास्ट शिप पे ही ख़रीदा था, तो ये अच्छा है सोनी का, ठीक है। तो ये केबिन के लिए तो बहुत ही बस है स्पीकर, ठीक है। तो ये स्पीकर और लैपटॉप लेके जाओ। लैपटॉप मेरा उधर अभी पड़ा है, यूज़ में है, इधर होटल में हूँ इसलिए। तो लैपटॉप भी ले लो अगर है तो, नहीं तो फिर जहाज़ में कमाओ पैसा और फिर ले लो, है नहीं तो। तो वो है चीज़। तो लैपटॉप और ये है, बाकी तो मोबाइल अपना लेके जाते हैं। और अपना खुद का एंटरटेनमेंट के लिए कुछ भी हेडफोन वगैरह कुछ भी लेके जाओ। वहाँ पे जिम तो रहेगा जहाज़ पे, कोई कोई शिप पे ही नहीं रहता है। बाकी का जो अभी का बिल्ट है सब जो नॉर्मली आता है सब जिम विम सब रहता है, तो एंटरटेनमेंट और आपका जो फिटनेस का भी सब हो जाता है जहाज़ पे, ठीक है। तो ये सब चीज़ है। मैं ये दो बैगेज किया है, एक और दो, तो 20-20 किलो का भी होगा तो भी बस है, मतलब 40 किलो रहना चाहिए टोटल, ठीक है। 40 के जी अलाउंस है, तो 40 के जी अलाउंस आप लेके जा सकते हो। वैसे तो होगा नहीं 40 के जी, 30 होगा बस है, बहुत है, 30 35 होगा, पर ठीक है। और हाँ, ये कंपनी ने अभी इस बार प्रोवाइड किया है कोविड प्री किट, ठीक है। तो ये कोविड का अभी कोविड चल रहा है तो कंपनी ने अलाउड किया है, तो ये भी लेके जाना है। इसमें क्या है, वो वाइट बॉयलर सूट है, वो जो ऊपर पहनते हैं ना वो सब है। ये ब्लू है थोड़ा, फेस शील्ड है, और ये है इसमें ग्लोव्स है, गॉगल्स दिया है, ठीक है, गॉगल्स दिया है, और ये सैनिटाइज़र दिया है, दो पैकेज है, और बस, और टेबलेट दिया है विटामिन सी का, ठीक है, बस तो वो है, और मास्क दिया है फेस अपना, ठीक है। तो ये कंपनी ने अलग से अभी प्रोवाइड किया है, बाकी तो वैसे प्रोवाइड नहीं करते, तो अभी प्रोवाइड किया है तो ये भी लेके जाना है, ये मैं अरेंज कर दूंगा ये बैग में, ठीक है। तो ठीक है, अभी जो है आप जो कुछ भी है लेके जाओ, और इससे अलावा भी आपको कुछ है तो लेके जाओ, कुछ ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इतना ही लेके जाना है, ये तो मैं अपनी साइड से बता दिया है, ठीक है। और हाँ, टेबलेट मतलब दवाई, मेडिसिन्स मेडिसिन्स लेके जा सकते हो, पर उसका प्रिस्क्रिप्शन रहना चाहिए, या तो फिर लेके जाओ फिर छुप के रखना पड़ेगा जहाज़ पे ये सब, तो मतलब इससे जब और वो जहाज़ पे दवाई आपको मिल जाएगी, जहाज़ पे भी डॉक्टर रहता है, मतलब डॉक्टर मतलब सेकंड ऑफिसर है, उस वो आपको ये करेगा, फर्स्ट एड देगा, ठीक है। तो वो आप लेके जा सकते हो, आ, लेके जाना है तो मेडिसिन, नहीं तो मत लेके जाओ, वो जहाज़ पे प्रोवाइड हो जाता है, मेडिसिन मिलता है। आप सेकंड ऑफिसर को बोलोगे वो बोलेगा कि हाँ क्या है, वो सब करता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें, तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा, और कोई भी चीज़ बाकी रह गया तो कमेंट कर दो मुझे डाउन बिलो कि क्या ये भी लेके जाना चाहिए था, ये भी लेके जा सकता है कोई, तो दूसरे को आइडिया रहेगा, जो दूसरा कोई वीडियो देखेगा उस कमेंट भी देखेगा तो उसको भी आइडिया मिलेगा कि ये भी लेके जाना है, ठीक है। मेरी तरफ से अगर कुछ छूट गया है तो ठीक, तो ये है, बाकी तो ठीक है। और आपको अगर जहाज़ मिल गया तो बैग पैक कर लो और चलो जहाज़ पे काम करने के लिए नौ महीने मिलते हैं, ठीक है। तो see you in the next vlog, till then stay safe and take care, and जो सब्सक्राइब भी कर दो भाई जो नए है वो इधर, और लाइक भी कर दो जिसको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको हेल्पफुल लगा तो, और शेयर भी कर देना, ठीक है। Thank you very much and take care, bye bye.